हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं class 10th history का most important question. Question का नाम है असहयोग आंदोलन के कोई चार कारण लिखिए। तो फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी मित्रों को वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में हमको असहयोग आंदोलन के कारणों को बताना है। इसमें चार कारण पूछे हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें हम अपनी कॉपी में उत्तर डालकर इस प्रकार से लिखेंगे कि गांधी जी ने निम्नलिखित कारणों से असहयोग आंदोलन आरंभ किया था। फ्रेंड्स, इसमें पॉइंट नंबर वन है, प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात भारत की आर्थिक दशा अत्यंत दयनीय हो गई थी, परंतु ब्रिटिश सरकार ने अपनी कर वसूल करने की नीति में कोई परिवर्तन नहीं किया था। अतः किसानों व व्यापारियों में ब्रिटिश शासन के प्रति विरोध की भावना थी। फ्रेंड्स, प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात भारत की आर्थिक स्थिति थी वह बहुत ही दयनीय यानी कि कष्टदायक हो गई थी और ब्रिटिश सरकार ने अपनी कर वसूल करने की नीति में कोई भी बदलाव नहीं किया था। वह लगातार कर वसूली करते रहे। अतः किसानों व व्यापारियों में ब्रिटिश शासन के प्रति विरोध की भावना उत्पन्न हो गई थी। इसका पहला पॉइंट यह हो जाएगा। फ्रेंड्स, हमारा पॉइंट नंबर टू है, ब्रिटिश सरकार ने प्रथम विश्व युद्ध में भारतीयों का सहयोग प्राप्त करने के लिए अनेक आश्वासन दिए थे, जिन्हें बाद में पूरा नहीं किया गया। परिणाम स्वरूप भारतीयों में असंतोष की भावना फैल गई। फ्रेंड्स, देखिए, प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटिश सरकार थी, उसने भारतीयों का सहयोग प्राप्त करने के लिए बहुत सारे आश्वासन दिए थे और उन्हें मतलब कि उनमें विश्वास पैदा करने के लिए बहुत सारे आश्वासन दिए थे कि हम इनको पूरा करेंगे, तो उन्होंने इनको पूरा नहीं किया और उसके परिणाम स्वरूप ही भारतीयों में असंतोष की भावना फैल गई, क्योंकि ब्रिटिश सरकार ने जो वादे किए थे उनको पूरा नहीं किया, इसलिए भारतीयों में असंतोष की भावना पैदा हो गई। फ्रेंड्स, इसका यह पॉइंट नंबर टू हो जाएगा। आइए पॉइंट नंबर थ्री के बारे में जानते हैं। फ्रेंड्स, ब्रिटिश सरकार ने रॉलेट एक्ट पारित करके जनता में व्यापक असंतोष की भावना पैदा की। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने पिछली वीडियो में जाना रॉलेट एक्ट क्या होता है।
तो फ्रेंड्स, ब्रिटिश सरकार ने रोलेट एक्ट को पारित कर दिया था और जनता में इसी के कारण व्यापक असंतोष की भावना पैदा हो गई थी, क्योंकि रोलेट एक्ट में सीधे नियम कानून थे। अगर कोई भी व्यक्ति बिना कुछ अपराध किए ही उसको जेल में भेज दिया जाता था, इसलिए भारतीयों ने इसका व्यापक रूप से विरोध किया था और इसी कारण जनता में असंतोष की भावना पैदा हो गई थी। फ्रेंड्स, हमारा पॉइंट नंबर फोर है, तेरह अप्रैल 1919 ईस्वी में जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी ब्रिटिश शासन विरोधी भावनाओं को बढ़ावा मिला, क्योंकि फ्रेंड्स तेरह अप्रैल 1919 को जो अमृतसर का जलियांवाला बाग था उस पर जो ब्रिटिश शासन के अधिकारी थे जनरल डायर, उन्होंने अपने सैनिकों के साथ आकर उस पर हमला कर दिया था
और उसमें अनेक लोग।
मारे गए थे, इसलिए ब्रिटिश शासन विरोधी भावनाओं को उससे बढ़ावा मिला था। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, thank you so much.